Hi guys, welcome to welcome back my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि आप लोग सब अच्छे होंगे। सो गाइस, हम में से काफ़ी लोग ऐसे हैं कि अपनी स्किन को काफ़ी ज़्यादा ब्राइट करने के लिए या फिर जिनकी स्किन काफ़ी ज़्यादा डार्क है वो गोरा निखार पाने के लिए ऐसे ऐसे ट्रिक फॉलो कर लेते हैं जिनके बाद उनकी जो स्किन है काफ़ी ज़्यादा खराब हो जाती है, या ये कहे कि बहुत महंगी महंगी क्रीमें परचेज कर लेते हैं जिसके बाद उनमें उस टाइम तो रिजल्ट आता है, बट जब हम उन क्रीमों को छोड़ देते हैं ना उसके बाद ऑपोजिट रिजल्ट आता है। हमारी जो स्किन है उस टाइम पे काफी ज्यादा खराब होने लग जाती है उन क्रीमों को छोड़ने की वजह से। तो दूसरी बात यह है कि इंटरनेट की दुनिया में बहुत चीजें ऐसी वायरल होती हैं जिसमें बताया जाता है कि आपको इंस्टेंट चुटकी में ही आपको गोरा निखार मिल जाएगा। जैसे अगर आपकी स्किन काफी ज्यादा काली है तो सीधा ही गोरा निखार मिल जाएगा, ठीक है। मैं आज के वीडियो में बताना चाहूंगी कि इस तरीके का कहीं पे भी कुछ भी नहीं रिजल्ट मिलता है, ठीक है। इंस्टेंट आपकी जो स्किन है काली से गोरी नहीं बन सकती है, ठीक है। हाँ, ये बोल सकती हूँ कि ऐसी सी होम रेमेडीज आती हैं जिसको अप्लाई करने के बाद आपकी जो स्किन है धीरे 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 उस स्टेज पे पहुंच जाती है जहां आपकी स्किन काफी ज्यादा ब्राइट होनी स्टार्ट हो जाती है। तो मैं ये कहूंगी कि आप उन ऐसी चीजों पे बिल्कुल भी विश्वास मत रखिएगा, बल्कि आज की वीडियो में मैं एक ऐसी रेमेडी शेयर करने वाली हूं जिस रेमेडी को रेगुलर यूज करेंगे then उसके बाद आपको धीरे धीरे इंस्टेंट रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। एक और बात बताना चाहूंगी कि होम रेमेडीज के बहुत सारे फायदे होते हैं, क्योंकि होम रेमेडीज जो है नेचुरल इंग्रेडिएंट से बनी होती है, इसमें कोई भी हार्श केमिकल नहीं होता है। अगर आप नहीं इसको यूज भी करना चाहते हैं कि अगर एक बार आपने अप्लाई कर लिया दूसरी बार आप नहीं यूज करना चाहते हैं तो उससे कोई भी आपको आपकी जो स्किन है खराब नहीं होगी, क्योंकि बहुत ऐसी क्रीमें आती हैं जिनको छोड़ने के बाद जो होता है कि हमारी स्किन जो है अलग ही इफेक्ट दिखा देती है, स्किन में एलर्जी आ जाती है, स्किन में ईचिंग आ जाती है, ठीक है। आप उन सब चीजों से बचिए, ठीक है। ज्यादातर से ज्यादातर आप होम रेमेडी में विश्वास करिए। अगर यहाँ आप कोई भी प्रोडक्ट लेते हैं तो पैराबेन फ्री प्रोडक्ट लीजिएगा, जो कि मैं अपने चैनल पे बताती रहती हूँ, ठीक है। उससे पहले हम बात करेंगे कि ये जो आज की मैं ट्रिक शेयर करने वाली हूँ, ठीक है, इसमें आपको महंगे महंगे पार्लर में जाके फेशियल कराने की भी बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ेगी, ना ही महंगी महंगी ब्लीचें कराने की जरूरत पड़ेगी। ब्लीच कराने से भी क्या होता है कि ब्लीच कराने के वक्त आपको इंस्टेंट रिजल्ट मिलता है, बट उसके बाद क्या होता है कि आपकी जो स्किन है धीरे धीरे फिर काली पड़ने लग जाती है। तो उन सबसे बचिए, आप ना ही उन पर ज्यादा पैसा खर्च करिए, मैं तो यही कहूँ। एंड इस रेमेडी के बहुत सारे फायदे हैं, आपकी स्किन काफी ज्यादा ब्राइट करेगी, ठीक है, आपको गोरा निखार मिलेगा, प्लस आपकी जो स्किन है इंस्टेंट एक ग्लो भी मिलेगा, आपके चेहरे पे दाग धब्बे हैं उनको भी कम करने में हेल्प करेगा, Pigmentation है, डार्क सर्कल है, उसको भी कम करने में हेल्प करेगा। उस, उसके साथ में ये कहना चाहूंगी कि जिनकी भी वक्त से पहले क्या होता है, चेहरे पे हम अपना ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं ना, तो चेहरे पे क्या होता है कि वक्त से पहले ना स्किन पे ऐसा लगता है कि बुढ़ापा छाने लग जाता है। तो आपको स्किन को भी मेंटेन करने में हेल्प करेगा, जिससे आपकी स्किन जो है नेचुरल ग्लो करेगी, ठीक है, आप यंग एज के लगोगे। तो ये जो रेमेडी है हमारी स्किन के लिए काफी ज्यादा बेस्ट है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले गाइस, अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो फटाफट हमारे चैनल को जाके लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा एंड बेल आइकन का बटन जरूर दबाइएगा। फटाफट वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये जो रेमेडी है ये एक फेशियल भी नहीं रहेगा, ना ही ये एक स्क्रब रहेगा, ये एक ब्लीच जैसा वर्क करेगा। पार्लर में जाके महंगे महंगे ब्लीच कराने की जरूरत नहीं है, आज हम घर पर ही ब्लीच करेंगे। पार्लर में जो ब्लीच होती है उससे भी आपको काफी ज्यादा इंस्टेंट रिजल्ट मिलेगा, ठीक है, आपको ज्यादा पैसा खर्च करने की भी जरूरत नहीं है, ठीक है, आप इसे आराम से घर पर ही कर सकते हैं, इसको बनाने का भी कोई ज्यादा झमेला नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं वीडियो लगा देती हूँ जिसमें बताऊंगी कि ये ये जो ब्लीच है हम कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे एक आलू ले लेना है। आलू जो है हमारी स्किन के लिए काफी अच्छा रहता है। आलू को क्या करना है, आपको छील लेना है, कद्दूकस कर लेना है। Then उसके बाद आपको कोई भी कपड़े में भी आप निचोड़ कर उसका रस निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं हाथ में ही इसको कुछ इस तरीके से करके ही इसका रस निकाल ले रही हूँ। नेक्स्ट इसमें जो इंग्रेडिएंट डालेंगे वो है टमाटर। टमाटर भी हमारी स्किन के लिए काफी अच्छा है, ठीक है। ये अगर आपके चेहरे पे बहुत ज्यादा मुहासे होते हैं उसको भी कम करने में हेल्प करता है। Then आपको क्या करना है कि आधा टमाटर लेना है, ठीक है, उसको निचोड़ लेना है, रस इसमें डालना है, आपको रस डालना है। थर्ड यहाँ पे हम डालेंगे मुल्तानी मिट्टी। अगर आपके पास है मुल्तानी मिट्टी वो भी डाल सकते हैं। यहाँ पे मैं एल्प्स गुडनेस का मुल्तानी मिट्टी एंड टर्मरिक पाउडर डाल रही हूँ। मुल्तानी पाउडर आप वो भी ले सक, ले सकते हैं। यहाँ पे वन स्पून मैं मुल्तानी पाउडर ले रही हूँ। Then उसके बाद यहाँ पे मैं एलोवेरा जेल ले रही हूँ। एलोवेरा जेल यहाँ पे मैं रोज फेस जेल ले रही हूँ जो कि मेरा फेवरेट है। आपके पास एलोवेरा जेल है, नीम फेस जेल है, कोई भी कोई भी तरीके का एलोवेरा जेल है तो आप वो ले सकते हैं। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा, एक पेस्ट बन जाएगा, ठीक है। वाटर भी डाल सकते हैं। Then उसके बाद मिक्स करने के बाद एक पेस्ट बन जाएगा। उसके बाद इसे आपको क्या करना है, अपने फेस पे किस तरीके से अप्लाई करना है। अपने फेस को अच्छे से नीट एंड क्लीन होना चाहिए, मेकअप नहीं होना चाहिए, फेस वॉश कर लीजिएगा। Then उसके बाद इसे अप्लाई करिएगा। Then आपको कोई भी, आप चाहे तो हैंड से भी अप्लाई कर सकते हैं। एंड इसकी जो फ्रेगनेंस है ना वो काफी अच्छी आ रही है, नेचुरल जैसे मुल्तानी मिट्टी होती है ना उसकी ही फ्रेगनेंस आ रही है मुझे। Then उसके बाद इसे हम अपने फेस पे अप्लाई करेंगे, पूरे ऑल ओवर फेस पे अप्लाई करना है। Then उसके बाद आप चाहे अगर बच भी जाता है तो आप अपने हैंड पे भी अप्लाई कर सकते हैं। तो हम बात करते हैं कि आलू जो हमने डाला है तो वो हमारी स्किन के लिए किस लिए फायदेमंद है। आलू का जो रस होता है ना वो हमारी स्किन की टैनिंग, डार्कनेस को कम करता है। अगर आपके फेस पे Pigmentation है उसको भी कम करता है, दाग धब्बे हैं उसको भी कम करता है, फाइन लाइंस को भी कम करते हैं, झुर्रियां झाइयां उनको भी कम करने में कम करने में हेल्प करता है।
ठीक है, अगर आपकी स्किन फेस से ऐसा लग रहा है कि बहुत उम्र बढ़ रही है, ठीक है, आपकी स्किन को भी एक यंग ग्लो प्रोवाइड करता है, आपकी स्किन को निखार लाने में हेल्प करता है। आलू में मौजूद विटामिन बी होता है जो एजिंग की समस्या को कम करने में हेल्प करता है। टमाटर के रस में सैलिसिलिक एसिड होता है, ठीक है, आपके चेहरे पे अगर सूजन है या फिर ईचिंग है तो उसको भी कम करने में हेल्प करता है। मुहासे हैं उसको भी कम करने में हेल्प करता है, रंग को निखारने में हेल्प करता है, चमकदार बनाता है। टमाटर में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। विटामिन सी हो, ई हो, हमारी स्किन के लिए काफी अच्छे रहते हैं। स्किन की नमी बढ़ाने में हेल्प करता है, स्किन को सॉफ्ट कर देता है। Then उसके बाद जो हमने इसमें डाला है एल्प्स गुडनेस का मुल्तानी मिट्टी एंड टर्मरिक पाउडर। मुल्तानी मिट्टी तो बहुत पुराने वक्त से आ रही है, उसके मैं क्या ही फायदे बताऊं, वो तो पहले से इस्तेमाल होता आ रहा है पुराने वक्त से। फिर भी मैं बताना चाहूंगी जिनको नहीं पता है, मुल्तानी मिट्टी स्किन में चमक लाने में हेल्प करता है। मुहासे हो, अगर आपके स्किन पे कोई निशान वगैरह हो, टैनिंग हो, ठीक है, डार्क स्पॉट हो, उसको कम करने में हेल्प करता है, ठीक है। और ये सर्दियों में ना काफी ज्यादा यूजफुल है मुल्तानी मिट्टी का पाउडर। अगर आप नॉर्मली मुल्तानी मिट्टी भी पाउडर अपने फेस पे अप्लाई कर रहे हैं ना, तो डायरेक्ट पानी में घोल के अप्लाई मत करिएगा, उसमें कुछ एलोवेरा जेल हो या कुछ भी आप उसमें इंक्लूड करके या हनी हो फिर अप्लाई करिएगा, नहीं क्योंकि विंटर के टाइम पे ना हमारी जो स्किन होती है काफी ज्यादा रूखी हो जाती है, ये और रूखा कर देगा, ठीक है। तो इसलिए मुल्तानी मिट्टी को कभी डायरेक्ट मत अप्लाई करिएगा। तो मुल्तानी मिट्टी में एक और चीज बोलना चाहूंगी, अगर आपकी स्किन बहुत ज्यादा ऑयली है, ये ऑयल को भी कम करने में हेल्प करता है। बताना चाहूंगी अगर ड्राई स्किन वाला तो ये बिल्कुल भी मत डरिएगा कि ये हमारे स्किन की ऑयलनेस को भी कम कर देगा, ठीक है। उसके लिए हमने इसमें डाला है एलोवेरा जेल। यहाँ पे हिमालय का जो रोज फेस जेल है ये हमारी स्किन को चमकदार बनाने में हेल्प करता है, ठीक है। इसमें रोज फेस जेल है जो हमारी स्किन को रिफ्रेश करता है, स्किन की नमी को बढ़ाने में हेल्प करता है, ठीक है, स्किन को हाइड्रेट करने में हेल्प करता है। सब जो चीजें हम मिलाकर अपने फेस पे अप्लाई करेंगे ना, एंड आपको काफी इंस्टेंट आपको रिजल्ट मिलेगा। आपको कोई भी पार्लर में जाके ब्लीच कराने की जरूरत नहीं है, कोई भी महंगी महंगी क्रीमें बाय करने की जरूरत नहीं है। अप्लाई करने के बाद टेन मिनट तक आप इसे अपने फेस पे रखिएगा, then इस पे अच्छे से ये सूख चुका है, थोड़ा थोड़ा गीला है बट फिर भी हमने टेन मिनट तक ही रखना है क्योंकि ये पूरा सूख चुका है, पापड़ पापड़ जैसा मेरे फेस पे हो गया है, तो इसलिए हम इसे डायरेक्ट जाके वॉश कर लेंगे। तो वॉश करने के बाद आप लोग देख सकते हैं कि मेरी जो स्किन है काफी ज्यादा ब्राइट कर रही है, ठीक है। स्किन की रंगत को बढ़ाने में इसने हेल्प किया है, ठीक है। एक इंस्टेंट एक ग्लो मिल रहा है एंड मेरे जो Pigmentation थे उनको भी इसने कम किया, हेल्प किया है एंड काफी अच्छा इसने रिजल्ट दिया है। इस तरीके से आप घर बैठे ही ब्लीच भी कर सकते हैं, ठीक है। आपको कोई भी मार्केट में महंगे महंगी क्रीमें परचेज करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। शादी में जाने से पहले भी इस ब्लीच को कर सकते हैं एंड काफी अच्छा इंस्टेंट आपको रिजल्ट देगा। ये जो ब्लीच है आपको हफ्ते में एक बार ही अप्लाई करनी है अपने फेस पे। आपकी स्किन अगर ड्राई है, ऑयली है, सेंसिटिव है, कॉम्बिनेशन स्किन है, तो ये ऑल स्किन टाइप के लिए इंस्टेंट आपको एक निखार मिलेगा।
स्किन की रंगत को बढ़ाने में हेल्प करेगा, फाइन लाइन्स आ रही है उसको भी कम करने में हेल्प करेगा। सो गाइस, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगी। वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा एंड बेल आइकन का बटन जरूर दबाइए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So keep watching and bye.